Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही खास्ता halwai style samosa. इसे बनाने में बहुत ही कम समय लगता है और बहुत ही कम ingridients- भी। तो चलिए आज की ये रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हम dough बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ हम दो कप मैदा लिए हैं। उसके बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच डालेंगे नमक। नमक डालने के बाद इसमें एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाल दें। उसके बाद हम इसे मिला देंगे इस तरह से। उसके बाद मैदे में हम एक चौथाई कप डालेंगे रिफाइन। आप चाहे तो यहाँ घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैदे में रिफाइन को हम अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। उसके बाद इसमें पानी डालेंगे। मैदे में तेल को अच्छे से पहले इस तरह से मिक्स कर लेना है और जब इसका टेक्सचर इस तरह का हो जाएगा, ये देखिए, इसका मतलब कि ये परफेक्ट है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, पानी ऐड करेंगे। तो थोड़े थोड़े से आप पानी ऐड करें और उसके बाद इसका एक dough बना लें। तो समोसे के लिए हमें dough बनाना है, वो गीला नहीं रहना चाहिए, हमें कड़ा dough बनाना है समोसे के लिए। तो ये देखिए हमारा dough बनकर तैयार हो गया है। हम इसे ढक करके 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे और तब तक आलू बना लेंगे। आलू बनाने के लिए हम यहाँ एक पैन चढ़ाए हैं, इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच तेल। तो बस तीन चम्मच तेल डालना है। उसके बाद इसमें जब जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें हम जीरा डालेंगे। तो तेल हमारा गर्म हो गया है, हम इसमें आधी चम्मच जीरा डाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ एक इंच अदरक को ग्रेट करके या बारीक काट करके लेंगे और एक हरी मिर्च को बारीक काट करके। जीरा, अदरक और मिर्च को आप आठ से दस सेकंड के लिए लो मीडियम फ्लेम पर पका लें। आप चाहें तो यहाँ मटर और रोस्टेड मूंगफली भी डाल सकते हैं, अगर मटर है तो, और मूंगफली पसंद है तो आप यहाँ डाल सकते हैं। हम यहाँ प्याज का भी नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये देखिए हमारा अदरक, मिर्च और जीरा पक गया है। तो हम इसमें अब मसाले डालेंगे। तो यहाँ आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी है, यह काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इससे बस कलर आता है। एक तिहाई चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। उसके बाद हम यहाँ आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। ध्यान रहे कि नमक दो में भी है। इसके बाद हम इसमें एक तिहाई चम्मच डालेंगे काली मिर्च पाउडर। आप चाहे तो इसके जगह पर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ डाल देंगे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक तिहाई चम्मच jeera powder. और लास्ट में हम ये garam masala powder डालेंगे। तो यहाँ आधी छोटी चम्मच से भी कम garam masala powder डाल दें। ये होममेड गरम मसाला है, हम जल्दी इसकी रेसिपी शेयर करेंगे। अब हम इन मसालों को अच्छे से लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। ध्यान रहे गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है, लो फ्लेम पर इसे पकाना है।
दो से तीन मिनट के बाद जब हमारा मसाला अच्छे से पक जाएगा तो उसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे। मसाले को अगर आप हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो मसाला जल जाएगा, इसीलिए आप इसे लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट फ्राई करें। दो से तीन मिनट के बाद हम देखेंगे कि हमारा मसाला जो है वो पक गया है, तो हम इसमें आलू डाल देंगे। तो पाँच मीडियम साइज़ के आलू को हम उबाल लेंगे, उसे छील करके इस तरह से मैश कर देंगे। हल्का सा मैश कर देना है। उसके बाद हम इन मसालों में आलू को डाल देंगे। गैस का फ्लेम अभी लो रखें। उसके बाद हम इसे आलू को मसालों में अच्छे से मिला देंगे। जब आलू में मसाले अच्छे से मिल जाएंगे तब हम गैस का फ्लेम लो मीडियम पर करके इसे दो मिनट तक पका लेंगे। तो पहले अच्छे से आलू में मसालों को इस तरह से मिला लेना है। तो ये देखिए हमारा आलू मसाले में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम लो मीडियम पर कर देंगे और इसे दो मिनट तक पका लेंगे। इसे बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे। दो मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए हमारा stuffing तैयार हो गया है। तो हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और पहले इसमें बारीक कटे हुए थोड़े से धनिया पत्ता डालेंगे। तो धनिया पत्ता को पहले आप अच्छे से धो लें और बारीक काट लें और उसके बाद आलू में डालकर इसे अच्छे से मिला दें। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि आलू भी बनाने में बहुत कम समय लगा है और बहुत ही कम ingridients-. ये देखिए हमारा आलू भी बनकर तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस ऑफ कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ dough को समोसे बनाने से पहले एक बार अच्छे से फिर से मिला लेंगे। उसके बाद हम मीडियम साइज़ के लोई तोड़ेंगे। तो यहाँ हम मीडियम साइज़ के समोसे बना रहे हैं, इसीलिए मीडियम साइज़ के लोई तोड़े हैं। आप अगर छोटे साइज़ के समोसे बनाएंगे तो छोटे लोई तोड़ें। उसके बाद हम थोड़े से मैदे लगा देंगे और इसे हम ओवल शेप में बेलेंगे। तो इसे ज़्यादा थिक भी नहीं बेलना है और ना ही ज़्यादा पतला लेयर करना है इसका। तो ये देखिए इसकी लेयर कितनी है हम दिखाएंगे आपको। ये देखिए इस तरह की लेयर होनी चाहिए। तो हम अब इसे बीच से कट कर देंगे। बीच से कट करने के बाद हम इसे इस तरह से एक एजेस को पकड़ के इसमें पानी लगा देंगे और दूसरे एजेस को इसके ऊपर रखकर इस तरह से चिपका देंगे। आप चाहें तो बिना पानी लगाए भी इसे चिपका सकते हैं अच्छे से। उसके बाद हम इसमें stuffing डालेंगे। तो यहाँ हम एक बड़े चम्मच आलू डाल रहे हैं। आलू को अच्छे से पहले आप दबा दें और इस तरह से इसे चिपका दें। आप यहाँ भी पानी लगा सकते हैं, पानी लगाकर भी चिपका सकते हैं। तो ये देखिए हमारा समोसा जो है वो बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे समोसे को बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो रोटी की तरह भी गोल बेल सकते हैं।
तो ये देखिए इस तरह से एक एजेस को पकड़ के दूसरे एजेस को इसके ऊपर चिपका देना है। उसके बाद कोन में stuffing डालना है और फिर इसे इस तरह से चिपका देना है। तो ये देखिए हमारा समोसा बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे समोसे को बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो एक कढ़ाई में हम तेल चढ़ाएं। तेल हमारा गर्म हो गया है। हम थोड़े से dough डालकर चेक कर लेते हैं कि तेल हमारा गर्म है या नहीं। तो ये देखिए तेल हमारा गर्म हो गया है। समोसे को हमें मीडियम गर्म तेल में डालना है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और उसके बाद हम समोसे डालेंगे तेल में। आप सावधानी से एक एक करके सारे समोसे को जितने तेल में आ रहे हैं उतने समोसे डाल दें। हम यहाँ पाँच समोसे फ्राई कर रहे हैं। गैस का फ्लेम आप लो रखें। लो फ्लेम पर इसे हम पहले पाँच मिनट तक पकाएंगे। चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाना है। चार से पाँच मिनट के बाद हम इसे पलट देंगे। तो एक साइड जैसे ही ये थोड़ा सा पक जाएगा तो हम एक एक करके सारे समोसे को इस तरह से पलट देंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देंगे और फिर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम समोसे को फ्राई कर लेंगे। समोसे को आप अगर इसी प्रोसेस से फ्राई करेंगे तो समोसे के ऊपर बबल्स नहीं आएगा। समोसे को फ्राई करने में आठ से दस मिनट लग जाता है। समोसे को हम थोड़े से पेशेंस के साथ फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हमारा समोसा जो है वो बनकर तैयार हो गया है। इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसे किचन पेपर टॉवल पर निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारे समोसे को बनाकर तैयार कर लेंगे और एक प्लेट में सर्व करेंगे। समोसे को हम ग्रीन चटनी और इमली की चटनी के साथ सर्व करेंगे। तो ये देखिए हरे धनिए की चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर है और ये इमली की चटनी की रेसिपी भी मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हैं। इसे बनाने में बहुत कम समय लगता है और स्वादिष्ट बहुत ही होता है। तो आप इस समोसे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।